Good morning everyone, our today's exercise is seven point two. तो देखिए इसमें आपसे क्या कह रहा है, find the coordinates of the point. आपको पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स बताने हैं which divides the joining of minus one comma seven and four comma minus three in the ratio of two ratio three. Means आप उस पॉइंट के कोऑर्डिनेट बताइए जो इन दोनों कोऑर्डिनेट्स को मिलाने वाली लाइन को टू रेशियो थ्री में कट कर रही है। तो हमने इस टाइप से एक फिगर बना लिया छोटा सा, और उसमें क्या लिखा, ए के जो कोऑर्डिनेट्स हैं वो मेंशन कर दिए minus one comma seven, B के कोऑर्डिनेट्स मेंशन कर दिए B four comma minus three. अब ये कहाँ पे कट कर रहा है, इसका एक पॉइंट पी कट कर रहा है एक्स कॉमा वाई, और किस रेशियो में कट कर रहा है, टू रेशियो थ्री में। तो अगर आप इसमें फॉर्मूला लगाएंगे तो आप इजीली लगा सकते हैं, ये एक्स वन एक्स टू हो जाएगा और ये एक्स वन वाई वन हो जाएगा और ये दूसरा वाला जो है ये एक्स टू वाई टू हो जाएगा। और रेशियो आप दो टाइप से ले सकते हैं, या तो एम वन एम टू ले लीजिए या एम एन ले लीजिए। फिर सीधे सीधे फॉर्मूला लगाएंगे तो फिर आपको पी की value means x comma y की वैल्यू मिल जाएगी। तो देखिए ये रहा आपका ए के coordinates minus one comma seven, B four comma minus three और एम रेशियो एन कितना हो जाएगा टू रेशियो थ्री। तो एक्स वन की वैल्यू माइनस वन हो गई, वाई वन की वैल्यू सेवन हो गई, एक्स टू की वैल्यू फोर हो गई और वाई टू की वैल्यू माइनस थ्री हो गई। Now by using the section formula, अब आप सेक्शन फॉर्मूले का यूज करेंगे तो क्या लिखेंगे, M one x two plus N x one over M plus N. इसी टाइप से वाई की वैल्यू कितनी हो जाएगी, M y two plus N y one over M plus N. By substituting the value in equation one, आप इक्वेशन वन में सारी की सारी वैल्यू पुट कर दीजिए। तो हमने सारी वैल्यू इसमें इक्वेशन वन में पुट कर दी, ठीक है। तो जब हम इसमें वैल्यू पुट करेंगे तो आप देख लीजिए इन सबका मल्टीप्लाई करेंगे, फोर टू जा एट, थ्री वन जा थ्री। अब एट में से जब थ्री जाएगा तो आपका ये फाइव बच गया और नीचे ऑलरेडी फाइव है, फाइव से फाइव कटा, एक्स की वैल्यू वन आ गई। इसी टाइप से थ्री टू जा सिक्स और सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन और ट्वेंटी वन सिक्स जाएगा तो फिफ्टीन बचेगा, फिफ्टीन में फाइव का डिवाइड देंगे थ्री आ गया। तो कोऑर्डिनेट्स कितने आ गए, वन कॉमा थ्री। तो देखिए आपका वन कॉमा थ्री आ रहा है। ऑलराइट, अब देखिए question number two, find the coordinates of the point. आपको पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स बताने हैं of trisection of the line segment joining four comma minus one and minus two comma minus three. तो देखिए फोर कॉमा माइनस वन ये रहा और ये आपका दूसरा coordinate minus two comma minus three. आपका ट्राई सेक्शन हो रहा है, ट्राई सेक्शन का सीधे सीधे मतलब तीन पार्ट्स, और जब तीन पार्ट हो रहे हैं तो आपको क्या बताना है, find the coordinates of the point of trisection. Means ये दो लाइन जो काट रही है ना इनके कोऑर्डिनेट्स। तो इसका सीधा साधा सा एक ही मेथड है, आप पहले एक पॉइंट को कंसीडर कर लीजिए फिर आप दूसरे पॉइंट को कंसीडर कर लीजिए। जैसे कि आप ये पॉइंट तो दोनों ही कंसीडर करेंगे जो मेन पॉइंट है, उसके अलावा आप ये वाला अगर पॉइंट कंसीडर करते हैं तो ये रेशियो वन हो गया और ये रेशियो टू हो गया, क्योंकि ट्राई सेक्शन है ना, तीन इक्वल इक्वल पार्ट्स, तो एक टुकड़ा हो गया और यहाँ पे ये दो टुकड़े हो गए, तो वन, ये आपका वन रेशियो टू हो गया, मतलब वन का की वैल्यू हो गई एम की और टू का की वैल्यू हो गई एन की। उसके बाद जब आपके पास इसके कोऑर्डिनेट्स आ जाएंगे तो फिर आपके पास दो मेथड है, या तो आप इन दोनों को लेके सॉल्व कर लीजिए या फिर आप स्टार्टिंग से मेन पॉइंट्स को लेके सॉल्व करेंगे। मेन पॉइंट्स को लेके सॉल्व करेंगे तो फिर आप क्या क्या मेंशन कर सकते हैं, जब आपके पास इसके कोऑर्डिनेट्स आ जाएंगे तो यहाँ पे तो जब आप लेंगे तो वन रेशियो वन ले लेंगे, ठीक है, कितना लेंगे वन रेशियो वन, ये आपका आ जाएगा, तो एम एन की वैल्यू आ जाएगी। इसी टाइप से अगर आपके पास दूसरा मेथड आप सेलेक्ट करते हैं तो आप इस टाइप से सेलेक्ट कर सकते हैं, ये वाला रेशियो आप पूरा टू ले लीजिए और ये वाला रेशियो आप वन ले लीजिए, फिर आपके इसके कोऑर्डिनेट्स आ जाएंगे। मीन्स आपके सोचने के ऊपर डिपेंड करता है कि आपको ये वाला क्वेश्चन कैसे सॉल्व करना है। आप काफ़ी तरीके से इसमें वैल्यू ला सकते हैं, आंसर ला सकते हैं। तो देखिए, let the segment joining A B, let the segment joining the points B A कितना हो गया four comma minus one and B minus two comma minus three. Let P, अब पी की वैल्यू कितनी है x one comma y one, Q की वैल्यू कितनी है x two comma y two. Are the points of trisection of the line segment joining the points A P is equal to P Q is equal to Q B, ये आपका हो जाएगा। By using the section formula, section formula का यूज करिए पी एक्स कॉमा वाई, तो ये पी की ये एक्स की वैल्यू हो जाएगी स्टार्टिंग में m x two plus n x one over m plus n, m y two plus n y one over m plus n, equation one. Therefore, by observation, point P divides A B internally in the ratio one ratio two. Here m ratio n कितना हो जाएगा one ratio two. By substituting the value in the equation one. अब ये सारी वैल्यू आप इक्वेशन वन में पुट कर दीजिए। जब इक्वेशन वन में पुट करेंगे तो आपको एक्स वन वाई वन की वैल्यू मिल जाएगी। तो एक्स वन की वैल्यू कितनी मिल जाएगी आपको टू, और वाई वन की वैल्यू कितनी मिल जाएगी माइनस फाइव कॉमा थ्री, मतलब माइनस फाइव ओवर थ्री। अब देखिए, therefore by observation point Q divides A B internally in the ratio of two ratio one. अभी टू रेशियो वन में कट कर रहा है तो आप क्या करेंगे, by substituting the value in equation one, equation two में फिर से वैल्यू पुट कर दीजिए, तो आपको एक्स टू की वैल्यू और एक्स वाई टू की वैल्यू मिल जाएगी। तो एक्स टू की वैल्यू कितनी हो गई जीरो, और वाई टू की वैल्यू कितनी हो गई minus seven comma three. Hence इस प्रकार the points of trisection, trisection के पॉइंट कौन कौन से हो गए two comma minus five over three और next zero comma minus seven over three. ये आपके पॉइंट्स आ चुके हैं। अब देखिए क्वेश्चन नंबर थर्ड, काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है ये, थोड़ा सा क्वेश्चन लेंथी है बट आराम से समझ में आ जाएगा। To conduct sports activity in your rectangular shaped school ground A B C D. ये आपका स्कूल ग्राउंड है ए बी सी डी और यहाँ पे एक्टिविटी uh, कंडक्ट हो रही है। Lines have been drawn with chalk powder at a distance of one Match hundred flower pots I have been placed at a distance of one metre. ठीक है, तो आपका जो ये डिस्टेंस है वो कितनी होगी, वन मीटर ईच हो गई। कितनी हो गई, वन मीटर ईच हो गई। और हंड्रेड फ्लावर पॉट्स आपके प्लेस कर दिए गए at a distance of one metre from each, एक दूसरे से एक एक मीटर की दूरी पे। Other along A D as shown in the following figure, और जैसे कि फिगर में दिखाया गया आप उसमें देख सकते हैं। Niharika runs one upon four of the distance A D. Niharika कितना रन करती है, ए डी का one upon four on second line and post a green flag, और ग्रीन फ्लैग पोस्ट कर देती है सेकेंड लाइन पे दौड़ते हुए। और जो प्रीत है वो वन अपॉन फाइव रन करती है, किस पर, ए डी का वन अपॉन फाइव, ठीक है, on the eighth line, eighth line में, and post the red flag, और वहाँ पे रेड फ्लैग पोस्ट कर देती है। What is the distance between both these flag, means in flag के बीच की दूरी कितनी होगी। बड़े आराम से निकाल सकते हैं आप, पहले वाले फ्लैग के कोऑर्डिनेट्स निकाल लीजिए, दूसरे वाले फ्लैग के कोऑर्डिनेट्स निकाल लीजिए और distance formula लगा लीजिए। ठीक है, if Rashmi has to post a blue flag, अब एक और तीसरी बच्ची है रश्मि, उसको अगर ब्लू फ्लैग ब्लू फ्लैग जो है वो पोस्ट करना हो exactly half way between the line segment joining the two flags, what should she post her flag. <clears throat> तो देखिए उसको जो ब्लू फ्लैग पोस्ट करना है करेक्ट इस मिडिल पोर्शन पे मतलब पोस्ट करना है। तो मिडिल पे जब पोस्ट करना है तो आप क्या करेंगे, सेक्शन फॉर्मूला लगाएंगे और ये वन वन रेशियो के दोनों हो जाएंगे, तो आपको आपका आंसर मिल जाएगा। तो देखिए ये आपका फिगर हो गया, ए डी आप डिस्टेंस देख सकते हैं, तो हंड्रेड फ्लावर पॉट्स हो गए। तो आप इसमें जो भी डिस्टेंस दे रखी थी वन ओवर फोर और वन ओवर फाइव, इसका मल्टीप्लाई कर दीजिए। तो देखिए by observation that Niharika posted a green flag at of the distance of P, तो one over four multiply hundred कितना हो गया, twenty five metre आप from the starting point of second line. Therefore the coordinates of the point कितने हो गए, टू कॉमा ट्वेंटी फाइव, क्योंकि सेकंड लाइन है। जब वो सेकंड लाइन है, ठीक है, तो यहाँ से ये सेकंड लाइन टू हो गया और ऊपर आपका कितना हो गया ट्वेंटी फाइव, तो टू कॉमा ट्वेंटी फाइव हो गया। इसी टाइप से जो दूसरी है वो कौन सी है, एट लाइन है, तो पहला एक्स अब से था तो एट हो गया, ठीक है। अब इसको सॉल्व करा तो ट्वेंटी आ गया, तो एट कॉमा ट्वेंटी हो गया। जब एट कॉमा ट्वेंटी हो गया तो इन दोनों के बीच की दूरी आप निकाल लीजिए। ये रहा आपका डायग्राम। तो इन दोनों के बीच की दूरी निकालने के लिए आप क्या करेंगे, distance formula लगा देंगे। तो आप distance formula लगा दीजिए, x one minus x two का square plus y one minus y two का स्क्वायर, और वैल्यू पुट कर दीजिए। वैल्यू पुट कर देंगे तो under root sixty one metre आ जाएगी। यहाँ पे आपका पहला पार्ट फिनिश होता है। अब तीसरी बची रश्मि, उसको क्या करना है, उसको ब्लू फ्लैग पोस्ट करना है। ब्लू फ्लैग पोस्ट करना है तो उसका फॉर्मूला क्या होता है, M x two plus N x one over m plus n. और दूसरा मतलब वाई के जो पॉइंट वैल्यू निकलेगी वो कितनी हो जाएगी, M y two plus N y one over m plus n. इसमें आप पुट कर दीजिए तो कितना हो जाएगा, two plus eight over two, twenty five plus twenty over two. इसमें आप पुट करेंगे एक्स की वैल्यू वाई की value. Therefore Rashmi should post her blue flag at twenty two point five metre on the fifth line. उसको फिफ्थ लाइन में पोस्ट करना पड़ेगा, वो भी कितना, twenty two point five metre की दूरी पर। तो आपका आंसर आ जाएगा। अब देखिए क्वेश्चन नंबर फोर।
Find the ratio in which the line segment joining the points minus three comma ten and six comma minus eight is divided by minus one comma minus six. Means यहाँ पे एक्स वाई की तो वैल्यू आपको दे रखी है, आपको एम वन एम टू की वैल्यू निकालनी है कि किस रेशियो में वो डिवाइड करेगा। तो देखिए इसका सिंपल सा तरीका होता है, M one ratio M two में जब वो डिवाइड करेगा तो आप इन दोनों में एम टू का डिवाइड दे दीजिए। तो M one over M two comma M two over M two, M two से एम टू कट जाएगा, वन बचेगा। इसको हम के मान लेते हैं। तो आप के रेशियो वन की वैल्यू निकाल लिया करिए, के रेशियो वन की वैल्यू कैलकुलेट कर लीजिए, तो फिर आपको आपका आंसर मिल जाएगा। तो हमने यहाँ पे के रेशियो वन मान लिया। अब सेक्शन फॉर्मूला लगाएंगे, ये आपको वैल्यू हो गई काहे की एक्स वन वाई वन और एक्स टू वाई टू की, और सेक्शन फॉर्मूले के अकॉर्डिंग जो रेशियो है वो कितना होता है, एम और एन, तो एम की वैल्यू के हो गई, एन की वैल्यू वन हो गई। ये सारी वैल्यू आप पुट कर दीजिए इसमें। देखिए ये सारी वैल्यू जब आप इसमें पुट करेंगे तो आपको वैल्यू कितनी कितनी मिल जाएगी, minus one is equal to six k minus three over k plus one. Cross multiply करेंगे तो फाइनली जाके आपको के की वैल्यू मिल जाएगी, जो कि कितनी आएगी आपकी टू ओवर सेवन। लेकिन के किसके बराबर था, M one ratio M two, तो हमें M one ratio M two ही निकालना था। तो वैल्यू कितनी आ चुकी है, टू रेशियो सेवन। यहाँ पे हमारा आंसर फिनिश होता है। अब देखिए question number five, find the ratio in which the line segment joining A one comma minus five, B minus four comma five is divided by the x axis. Means ये आपकी एक लाइन है जो इन दोनों को मैच कर रही है, आपको रेशियो निकालना है कि एक्स एक्सिस इसको कैसे डिवाइड करेगी। Also find the coordinates of the point of division, और जिस पॉइंट पे ये डिवाइड करेगी उसके आपको कोऑर्डिनेट्स भी निकालने हैं। ऑलराइट, अब देखिए जब एक्स एक्सिस है वो इस लाइन को डिवाइड करेगी तो क्या रेशियो होता है, M one ratio M two हम मान लेते हैं, ठीक है। लेकिन जब एक्स एक्सिस है तो एक्स पे तो यहाँ पे जीरो होगा ना, ठीक है, क्योंकि वाई पे तो है ही नहीं, एक्स पे हमारा मतलब एक्स पे तो कुछ ना कुछ होगा, लेकिन वाई ना ऊपर जा रहा है ना नीचे जा रहा है, तो वाई हमारा जीरो हो जाएगा। तो इस कॉन्सेप्ट का आप यूज करके अपनी वैल्यू निकाल सकते हैं। तो देखिए के रेशियो वन हो गया और लाइन सेगमेंट आपको दे रखी है, तो हमने के रेशियो वन की वैल्यू लगा दी, और जब हमने वैल्यू लगा दी तो we know that y coordinate is zero, यही मेन लाइन है। जब आप इस टाइप से वैल्यू लगा देंगे तो वो बोलेगा वाई कोऑर्डिनेट कितना होगा, जीरो होगा, तो वाई वाला आप जीरो कर दीजिए, मीन्स ये वाला। जब जीरो कर देंगे क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको के की वैल्यू मिल जाएगी, कितनी मिल जाएगी, one. Therefore x axis divides it in the ratio one ratio one, इसमें आपका डिवाइड करता है। अब डिवीजन पॉइंट आपको निकालने हैं तो आप क्या करेंगे, के की वैल्यू लगा दीजिए, के की वैल्यू लगा देंगे इसमें वन, तो आपके पास कितने आ जाएंगे, माइनस थ्री को minus three over two comma zero. यहाँ पे आपका क्वेश्चन फिनिश होता है। चौथा वाला देखिए, ये भी काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। If one comma two comma four comma y और x comma six and three comma five are the vertices of a parallelogram taken in order, find the value of x and y. ये वर्टिसेस हैं पैरेललोग्राम के, तो आपको एक्स वाई की वैल्यू बतानी है। ऑलराइट, जब ये वर्टिसेस हैं इस पैरेललोग्राम के, तो देखिए इसका एक रूल होता है। क्या रूल होता है? जो आपका ये पैरेललोग्राम होता है ना, ठीक है, और इसके डायगोनल्स अगर हम मैच कर देते हैं, जब हम इसके डायगोनल्स मैच कर देते हैं तो पहला वाला डायगोनल और दूसरा वाला डायगोनल जिस पॉइंट पे काटते हैं वो एकदम एक्यूरेट इंटर मतलब बाइसेक्ट करते हैं। मैं जितनी डिस्टेंस ये होगी उतनी डिस्टेंस ये होगी, जितनी डिस्टेंस ये होगी उतनी डिस्टेंस ये होगी, ठीक है। तो आप क्या करेंगे, इसके मिड पॉइंट के कोऑर्डिनेट निकाल लीजिए इस डायगोनल के, इस डायगोनल के मिड पॉइंट कोऑर्डिनेट निकाल लीजिए, और दोनों मिड पॉइंट को आप इक्वल इक्वल रख दीजिए। मतलब पहले डायगोनल से आप एक्स कॉमा वाई की वैल्यू निकाल लीजिए, वो इक्वल रख दीजिए दूसरे डायगोनल के एक्स कॉमा वाई से, फिर एक्स एक्स को इक्वल कर दीजिएगा, वाई वाई को इक्वल कर दीजिएगा, तो आपके पास जो भी रिक्वायर्ड जो भी वैल्यू आपको फाइंड आउट करनी है वो आपको मिल जाएंगी, ठीक है। तो देखिए ए की वैल्यू कितनी हो गई वन कॉमा टू, बी की फोर कॉमा वाई, सी की एक्स कॉमा सिक्स और डी की three comma five. Are the vertices of a parallelogram A B C D. ये A B C D parallelogram के वर्टिसेस हैं। Since the diagonals of a parallelogram each other bisect each other, intersection point O of diagonal A C and B D also divides these diagonals. Therefore O is the midpoint of A C and B D. तो आप देखिए O आपका मिड पॉइंट है A C का, A C का जब मिड पॉइंट है तो मैंने बताया था कि आप इसको ऐसे मेंशन कर सकते हैं, one plus x over two comma two plus six over two is equal to x plus one over two comma four, ये आपका आ गया, ठीक है। उसके बाद O is the mid point of B D. अब जो O है वो B D का भी मिड पॉइंट है, तो आप इसको ऐसे मेंशन कर सकते हैं। All right, since both the coordinates are of the same point O, अब दोनों के दोनों किस पॉइंट के कोऑर्डिनेट है, सेम ही पॉइंट के कोऑर्डिनेट है, मतलब मिड पॉइंट के O के, तो दोनों इक्वल रख दीजिए। जब दोनों इक्वल रख देंगे तो x plus one over two is equal to seven over two आ जाएगा, दूसरा four is equal to five plus y over two आ जाएगा, तो x की वैल्यू आ जाएगी आपके पास, y की वैल्यू आ जाएगी, बस शॉर्ट आउट हो गई आपकी प्रॉब्लम। अब देखिए सेवन वाला, find the coordinates of the point A. A के कोऑर्डिनेट बताने हैं, where A B is the diameter of circle, जो ए बी है वो डायमीटर है सर्कल का, हुज सेंटर है, जिसका आपको सेंटर दे रखा है कितना <clears throat> two comma minus three, और बी की वैल्यू दे रखी है वन कॉमा फोर, ठीक है। तो find the coordinates of point A, A की वैल्यू निकालनी है आपको, तो आपको ये दे रखा है, ये भी आपको दे रखा है। जब सेंटर होगा तो वन रेशियो वन में डिवाइड करेगा, तो एम एन की भी वैल्यू आपको दे रखी है। आपको क्या करना है, सीधे सीधे सेक्शन फॉर्मूला लगा देना है। जब सेक्शन फॉर्मूला लगाएंगे तो आपको एक्स कॉमा वाई की वैल्यू मिल जाएगी यहाँ पे, और आपकी प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगी। तो आप देखिए टू कॉमा माइनस थ्री किसके बराबर हो गया, x plus one over two और y plus four over two. तो आप बराबर बराबर रख दीजिए, x plus one over two की वैल्यू कितनी हो गई टू, और y plus four over two की वैल्यू कितनी हो गई माइनस थ्री। इसको इक्वल इक्वल रखा तो x की वैल्यू थ्री हो गई और y की वैल्यू माइनस टेन हो गई। यहाँ पे आपकी प्रॉब्लम शॉर्ट आउट होती है और आपको कोऑर्डिनेट्स मिल जाते हैं ए के कितने, थ्री कॉमा माइनस टेन। अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर एट की तरफ। ए एंड बी आर, अब देखो ए और बी की वैल्यू आपको दे रखी है, ए और बी की वैल्यू आपको दे रखी है, ठीक है।
Find the coordinates of P such that, आपको पी के कोऑर्डिनेट बताने, वो भी इस टाइप से बताने कि जो ए पी है वो आपका बराबर है किसके, three upon seven A P के। अब यहाँ पे गौर करने वाली बात यही है, A P over A B तो लिख सकते हैं ना आप इससे, A P over A B आप लिख सकते हैं। कितना आ गया आपके पास, थ्री ओवर सेवन। अब दोनों का आप उल्टा भी कर सकते हैं, A B upon A P लिख सकते हैं, कितना हो जाएगा सेवन ओवर थ्री। अब जो आपका ए बी है उसको आप ब्रेक कर सकते हैं, means A P plus P B में लिख सकते हैं, ठीक है। और नीचे आपका क्या रहेगा, ए पी रहेगा। अब ए पी का डिवाइड आप दोनों में दे दीजिए, तो ए पी से ए पी कट जाएगा, आपका बचेगा कितना, P B upon A P. तो आपको ये रेशियो तो चाहिए था अलग अलग, पी बी मिल जाएगा और ए पी मिल जाएगा, दोनों रेशियो आ गए और ए पी से ए पी कटेगा वन, तो नेक्स्ट साइड पहुंच जाएगा, तो आपको रेशियो मिल जाएगा, क्योंकि इसमें डायरेक्ट रेशियो की वैल्यू दे नहीं रखी ना, रेशियो की वैल्यू आपको निकालनी पड़ेगी तभी तो आप फॉर्म में लगा पाएंगे, ठीक है। तो आपको ये सब दे रखा है, आपको क्या निकालना है, and P lies on the line segment A B, और जो पी है वो ए बी पे लाई कर रहा है। Find the coordinates of P, आपको पी के कोऑर्डिनेट्स बताने हैं, तो इजीली फाइंड आउट कर सकते हैं आप। The coordinates of point A and B, ठीक है, कितना हो गया, minus two comma minus two and two comma minus four respectively. अब ए पी की वैल्यू कितनी है, three upon seven A B, तो A B over A P कितना हो जाएगा, seven over three. We know that, आप जानते हैं कि A B is equal to A P plus P B, value रख दी इसमें हमने, और ए पी से ए पी का डिवाइड दोनों तरफ दे दिया हमने। जब ए पी का डिवाइड हम दोनों तरफ दे देंगे तो आपको कितनी वैल्यू मिल जाएगी, आप देख सकते हैं। और इधर थ्री का डिवाइड आप दोनों तरफ दे दीजिए, वन से वन कट जाएगा, सीधे P B over A P की वैल्यू फोर ओवर थ्री आपको मिल जाएगी। Therefore A P ratio P B is equal to three ratio four. Point X Y divide the line segment A B in the ratio three ratio four. Coordinates of P X comma Y. अब इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी, सीधे सीधे सेक्शन फॉर्म में लगा दीजिए तो आपको वैल्यू मिल जाएगी minus two upon seven comma minus twenty over seven. ये आपका फाइनल आंसर यहाँ पे कंप्लीट होता है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन, आपको क्या करना है, find the coordinates of the point which divide the line segment A minus two comma two B two comma eight into four equal part. चार इक्वल पार्ट में डिवाइड कर रहा है। तो देखिए इसको आप वन मान लीजिए, इसको आप टू मान लीजिए, और फिर उसके बाद यहाँ से लेके यहाँ तक आप थ्री मान लीजिए, तो आपको रेशियो मिल जाएगा। कितना मिलेगा, इसको वन मानेंगे तो ये कितना हो जाएगा थ्री, तो वन रेशियो थ्री हो गया। आप ये दोनों मानेंगे तो कितना हो गया one ratio one, one ratio one, क्योंकि टू रेशियो टू हो गया ना, टू से टू कट जाएगा तो वन रेशियो वन हो जाएगा। अब ये आपके पास कितना बचेगा ये वाला रेशियो, तो थ्री रेशियो वन बचेगा। तो हर केसेस में आपके पास एम और एन की वैल्यू आ चुकी है और ए और बी की वैल्यू दे रखी है। तो आप सेक्शन फॉर्मूला लगा के x comma y means one by one, P one, P two, P three की वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं। ठीक है, जब इसकी वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं तो आप क्या करेंगे, अपना प्रोसीजर स्टार्ट कर लीजिए। फ्रॉम the figure, तो by observation that points P one, P two, P three divide the line segment A minus two comma two, B two comma eight into four equal parts. तो point P one divide the line segment A P two into two equal parts. Hence the coordinate of P one के कोऑर्डिनेट कितने आ जाएंगे, आप सीधे वैल्यू लगाएंगे आपको वैल्यू मिल जाएगी, और जो रेशियो है वो आपका वन रेशियो थ्री हो जाएगा। फिर point P two divide the line segment A B into two equal parts. जब वो रेशियो इक्वल इक्वल है तो वन बाई वन हो गया, तो नीचे कितना आ जाएगा डिनोमिनेटर में टू टू आ जाएगा, आपकी वैल्यू कितनी आ जाएगी जीरो कॉमा फाइव। अब point P three divide the line segment B P two into two equal parts, ये भी टू इक्वल पार्ट में डिवाइड कर रहा है, रेशियो कितना हो जाएगा थ्री कॉमा वन। तो मतलब यहाँ पे वैल्यू कितनी पुट कर देंगे थ्री प्लस वन, तो आपकी फाइनल आंसर कितना आ जाएगा वन और थर्टीन अपॉन टू। यहाँ पे आपका क्वेश्चन कंप्लीट होता है। अब देखिए question number ten, I think इस एक्सरसाइज का ये लास्ट क्वेश्चन है, तो उसको देख लेते हैं अच्छे से। Find the area of a rhombus, आपको एरिया बताना है रोम्बस का। तो रोम्बस किसे बोलते हैं, जिसकी चारों साइड बराबर हो। If it vertices, और इसके वर्टिसेस आपको दे रखे हैं ऑलरेडी, ठीक है। Taken in order, hint area of rhombus product of its diagonal. तो एरिया ऑफ रोम्बस होता है वो उसके डायगोनल्स का प्रोडक्ट होता है। तो एक डायगोनल ये रहा, दूसरा डायगोनल ये रहा। तो पहले डायगोनल की लेंथ निकाल लीजिए कौन से फॉर्मूले से, डिस्टेंस फॉर्मूले से। दूसरे डायगोनल की लेंथ निकाल लीजिए कौन से फॉर्मूले से, डिस्टेंस फॉर्मूले से, ठीक है। तो दोनों में हम distance formula लगा दे रहे हैं, अप्लाई कर दे रहे हैं। तो देखिए इक्वेशन वन के according x one minus x two का square plus y one minus y two का स्क्वायर, कितनी वैल्यू मिल जाएगी फोर रूट टू। इसी टाइप से डायगोनल बी डी की वैल्यू कितनी मिल जाएगी six root two. Area of rhombus A B C D, A B C D की वैल्यू कितनी मिल जाएगी one upon two multiply product of length of its diagonals. तो one upon two into A C into A D, product of diagonal के बराबर होता है लेकिन उसके हाफ के इक्वल होता है। ऑलराइट, जो एरिया है। अब इसमें रूट टू रूट टू का मल्टीप्लाई करेंगे टू हो जाएगा, टू से टू आपका कट जाएगा, तो सिक्स फोर या ट्वेंटी फोर स्क्वायर यूनिट्स आपका आ चुका है। तो देखिए ये एक्सरसाइज आपकी फिनिश होती है यहाँ पे। अब नेक्स्ट टाइम में मिलेंगे नेक्स्ट एक्सरसाइज के साथ। इस एक्सरसाइज से रिलेटेड कोई भी डाउट हो तो आप हमें बताइए, और नेक्स्ट वीडियो का वेट करिए, उसमें हम कवर अप करेंगे exercise seven point three. Alright, thank you.